kisan भाइयों नमस्कार। kisan भाइयों हमारे YouTube channel agriculture research centre में बहुत बहुत स्वागत है। kisan भाइयों आज हम बात करेंगे जो ये सरसों हमारे खेत में लगी हुई है, इसके बारे में बात करेंगे। ये कौन सी वैरायटी है kisan भाइयों, इसका उत्पादन क्या है, इसमें तेल की मात्रा क्या रहती है kisan भाइयों, और इसमें फलियां आप देख सकते हो कितनी अच्छी फलियां आई हुई हैं। तो kisan भाइयों इस सरसों के बारे में आज हम पूरी बात करने वाले हैं। तो kisan भाइयों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही kheti से रिलेटिव अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहता हूँ। तो kisan भाइयों सबसे पहले मैं दिखा देना चाहता हूँ कि जो ये सरसों लगी हुई है आप देख सकते हो, ये सरसों कौन सी है। सबसे बड़ी बात तो ये है इसका नाम क्या है, ये सारी बात आज बताऊंगा। तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना अगर चैनल पर नए हो, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। kisan भाइयों जो ये सरसों है ये 45S46 सरसों है। kisan भाइयों जो 45S46 सरसों होती है, इसका उत्पादन और इसका जो पौधा आप देख सकते हो, पौधा कितना बड़ा है, देख लीजिए कितना बड़ा पौधा है kisan भाइयों। इसमें जो फलियों की संख्या है बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है kisan भाइयों। आप इसमें फलियां देख सकते हैं। ज़रा kisan भाई देखें, फलियां इसमें दिखा दीजिए एक मिनट। ये kisan भाइयों जो फलियां लगी हुई हैं आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा मात्रा में इसमें फलियां आई हुई हैं। ये 45S46 है। और kisan भाइयों इसमें ज़्यादा कुछ नहीं डाला गया है, सल्फ़र और डीएपी यूरिया बस, ज़्यादा उर्वरक भी इसमें नहीं दिया गया, फिर भी इसका उत्पादन kisan भाइयों बहुत अच्छा है। kisan भाइयों हम अंदर जाके भी आपको दिखा देते हैं कि इसका उत्पादन कैसा है और इसमें क्या-क्या है। आप देख लीजिए इसका, इसमें जो फलियों की संख्या है आप देख सकते हो कितनी अधिक मात्रा में ये फलियां लगी होती हैं। kisan भाइयों इसमें होता क्या है, लरियों की संख्या ज़्यादा होती है। लरियों की संख्या अगर ज़्यादा होगी तो दाना भी ज़्यादा होंगे, अगर दाना ज़्यादा होंगे kisan भाइयों तो वजन भी ज़्यादा होगा, और वजन ज़्यादा होगा तो kisan भाइयों उत्पादन भी ज़्यादा होगा। तो kisan भाइयों 45S46 है जो 2023-24 में जो इसका उत्पादन होगा वो सबसे ज़्यादा होगा। वैसे तो इसका अगर उत्पादन की बात की जाए तो kisan भाइयों एक एकड़ में 12 से 15 कुंटल जो है उत्पादन होता है 45S46 का। तो kisan भाइयों अगर आपने 45S46 नहीं लगाई है तो kisan भाइयों चिंता करने की कोई बात नहीं है, अगले सीजन में आप 45S46 सरसों ज़रूर लगाएं। इसमें जो है उत्पादन बहुत ही अच्छा होने वाला है। kisan भाइयों जो ये प्लाट है ये लखीमपुर ज़िला में ये प्लाट है, इसमें हम देख रहे हैं बहुत अच्छा उत्पादन होने वाला है और फलियां भी इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में आई हुई हैं। kisan भाइयों जो इसकी तेल की मात्रा होती है 45S46 सरसों की, kisan भाई 45S46 जो सरसों होती है इसमें तेल की मात्रा अन्य सरसों की अपेक्षा ज़्यादा होती है। तो kisan भाइयों 45S46 इस सीज़न में लगाया है तो अच्छी बात है, अगर नहीं लगाई है तो अगले सीज़न में kisan भाइयों आप 45S46 लगा सकते हैं। तो kisan भाइयों एक बार मैं आपको दिखा देता हूं कि फलियों, फलियां कितनी होती हैं, मैं गिन के बता देता हूं। इसमें कोई भी एक पौधा ले लीजिए, अब किसान भाई, जो आप एक ये पौधा देख रहे हैं, ये कि ये पौधा है 45 से 46 का, जरा दिखाइएगा, ये एक ये पौधा है। अब इसमें देखिए कितनी लरियां हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः लरियां हैं एक पौधे में। अब एक पौधे में कितनी, एक सिर्फ ये देख लीजिए, इसमें एक दो तीन चार, तो चार कम से कम इसमें 20-30 लरियां एक पौधे में होती हैं किसान भाइयों। अब इसमें देख लीजिए, आप देख लीजिए एक पौधा है ये 45 से 46 का। देख लीजिए किसान भाइयों, एक एक पौधा है, आपको दिखा दें। इसमें देखिए कितनी लरियां हैं और कितने जो है फलियां लगी हुई हैं। तो किसान भाइयों, इसमें दाना भी बहुत जो है मोटा और वजनदार होता है। मैं दाना भी आपको दिखा देता हूँ। अभी ये जो फली है गभोट अवस्था में है, तो किसान भाइयों इसका दाना जो है पूर्ण विकसित नहीं है। तो किसान भाइयों, जब दाना इसका पूर्ण विकसित हो जाएगा तो दाना मोटा, वजनदार, चमकीला और ज़्यादा तेल मात्रा, मतलब तेल जो होता है, तेल की मात्रा इसमें ज़्यादा होती है। तो किसानों में जब भी आप लगाएं, दूसरी सरसों बिल्कुल मत लगाएं, 45 से 46 ही लगाएं, क्योंकि इसमें तेल की मात्रा और जो है दाने का वजन सबसे ज़्यादा रहता है। किसान भाइयों, अगर इसके पहचान की बात की जाए कि जैसे बहुत सारे किसान भाई 45 से 46 लगा देते हैं, फिर कहते हैं उत्पादन नहीं हुआ, तो उसमें कारण क्या रहता है किसान भाइयों कि जब भी आप 45 से 46 सरसों खरीद के लाएं दुकान से, तो उसको चेक ज़रूर कर लें। आप क्यूआर कोड उसका स्कैन कर लें कि क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद कोर्टेवा एग्री साइंस लिख के आ रहा है तो ओरिजिनल है। अब किसान भाई, अगर ओरिजिनल पायनियर आपने 45 से 46 लगाई है तो इसका उत्पादन आपके सामने है, आप देख सकते हो ये रिजल्ट है, कितनी भारी मात्रा में फलियां आई हुई। और भी पौधे दिखा दो, आप सोच रहे होंगे एक मैं पौधा दिखा रहा हूँ, और भी पौधे हैं। आप देख लीजिए, कोई भी पौधा ऐसा नहीं है जिसमें फलियों की संख्या कम हो, एक समान सारे पौधे हैं और सब में बराबर फलियों की मात्रा है। तो किसान भाइयों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही खेती से रिलेटिव अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहता हूँ। मिलूंगा किसान भाइयों एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।